फीमेल्स मेल से ज़्यादा केयरफुल होती हैं अपने इंटरेस्ट को रिवील करने में, जिस वजह से ज़्यादातर लड़कों को कभी भी यही नहीं समझ आता कि एक फीमेल उन्हें लाइक करती है या फिर नहीं। कभी आपको लगता है कि वो आपकी बहुत केयर करती है और कभी ऐसा लगता है कि उन्हें ये पता ही नहीं है कि आप एग्जिस्ट भी करते हो। और तभी इस एपिसोड में हम कुछ ऐसे साइंस को डिस्कस करेंगे जो ये बताएंगे कि फीमेल्स जब भी किसी को लाइक करती हैं तब वो किस तरह से बिहेव करती हैं। Sign number one, she teases you in a good way. क्योंकि फीमेल्स मेल्स की एक्चुअल वैल्यू डायरेक्टली उनकी एक्सटर्नल अपीयरेंस और उनकी बातों से कंक्लूड नहीं करती, क्योंकि कोई भी मेल अपना कॉन्फिडेंस और अपनी अल्फानेस फेक कर सकता है। इसलिए फीमेल्स मेल्स को टेस्ट करती हैं कॉम्प्लीमेंट्स, टॉन्ट्स, सरकेज़म या फिर छोटे मोटे जोक्स के थ्रू कि एक मेल उनके इस तरह से छेड़ने पर कैसा रिएक्ट करता है। क्या वो मेल इन मजाक भरे जेस्चर्स को सीरियसली लेने लग जाता है या फिर वो मजाक में उसी सेम टोन में रिप्लाई करता है जिससे मजाक वाला माहौल बना रहे। इससे ये भी पता चलता है कि एक फीमेल ऑलरेडी एक हद तक आप में इंटरेस्टेड है और तभी वो आपके कैरेक्टर की ऑथेंटिसिटी चेक कर रही है। Sign number two, she mimics your gestures. हम जिस इंसान को भी लाइक करते हैं हम उनकी बॉडी लैंग्वेज या उनके जेस्चर्स को मिरर करने लग जाते हैं, जिससे दोनों लोगों के बीच में ट्रस्ट और बॉन्डिंग बढ़ती है। फीमेल्स के बीच ये बिहेवियर और ज्यादा स्ट्रांग होता है और जब भी एक फीमेल किसी मेल में इंटरेस्टेड होती है तो उनकी ये फीलिंग उनकी बॉडी लैंग्वेज में बहुत ऑब्वियस वे में दिखती है। वो सिमिलर वे में हाथ हिलाने लगती हैं, वो अपने पैर उसी मेल की तरफ मोड़ लेती हैं और जब वो मेल आगे या पीछे की तरफ झुकता है तो वो फीमेल भी वही करने लग जाती है। Sign number three, she laughs at your silly jokes. Female interest का एक काफी कॉमन साइन होता है कि वो आपके आगे बहुत कंफर्टेबल और जॉयफुल हो जाए। ये कंफर्ट और ट्रस्ट कुछ इस रूप में दिखता है कि वो हमेशा ही आपको देखकर एक स्माइल करती रहती हैं और अगर आप एकदम बुरे जोक्स भी मारो तो उस पर भी हंसती हैं। Sign number four, breaks the touch barrier. क्योंकि रिप्रोडक्शन की कॉस्ट ज्यादा होने से फीमेल चूजियर जेंडर होती हैं और सेक्स या इंटीमेसी की चाबी हमेशा उन्हीं के पास होती है। इसलिए जब एक फीमेल खुद ही टच बैरियर को तोड़कर ये सिग्नल करती है कि उसे प्लेफुल टचिंग से कोई प्रॉब्लम नहीं है तो उसका मतलब यही होता है कि वो ऑब्वियसली उस मेल को लाइक करती है। लेकिन आपको फ्रेंडली टच और रोमांटिक टच में डिफरेंस पता होना चाहिए, क्योंकि जहां पहला टच बहुत ब्रीफ और प्लेटोनिक यानी नॉन सेक्सुअल होता है, वहीं दूसरा रोमांटिक टच लंबी देर के लिए हो सकता है। और इस टच के साथ और भी चीजें इन्वॉल्व होती हैं जैसे आई कॉन्टैक्ट और specially flirting. Sign number five, sharing her secrets with you. Females काफी पर्टिकुलर होती हैं उन लोगों को लेकर जिनके साथ वो अपने सीक्रेट शेयर करती हैं, क्योंकि ये उनका एक तरीका होता है ये दिखाने का कि कौन-कौन से इंसानों को वो अपनी ट्राइब का हिस्सा समझती हैं और मुश्किल समय में वो अपनी साइड पर किन लोगों को देखना चाहेंगी। और अगर उन्हें लगता है कि कोई इंसान उनके साथ ज्यादा लंबे समय तक नहीं रहेगा और वो उनकी इस सीक्रेट इन्फॉर्मेशन को जानने के लायक नहीं है, तो वो उनके सामने इतना ओपन अप होती ही नहीं है। Sign number six, tells her friends and family about you. जब भी एक फीमेल आपको ये बताने लगती है कि उसने अपने फ्रेंड्स और फैमिली को आपके बारे में बताया या फिर वो चाहती है कि आप उनकी फैमिली या फ्रेंड से मिलो, तो ये भी एक काफी स्ट्रॉन्ग साइन होता है कि वो आपको लाइक करती है। इस तरह से एक इंसान को इंडोर्स करना और अपने सर्कल को अपनी चॉइस दिखाना एक फीमेल के लिए बहुत डेंजरस होता है, क्योंकि अगर आप उनके सर्कल को पसंद नहीं आए तो वो उन्हीं की बेइज्जती होगी और सब यही सोचेंगे कि उनकी चॉइस कितनी बेकार है। फीमेल्स अपने सर्कल की नज़र में जज होने को हेट करती हैं, जिस वजह से वो सिर्फ़ उन्हीं लोगों को उनसे मिलवाती हैं जो उन्हें बहुत अच्छे लगते हैं और उन्हें पता होता है कि उनसे मिलकर उनका सर्कल भी बहुत इंप्रेस हो जाएगा।